Hello everyone, I am Ramesh Nishad and I welcome you all on behalf of Abhipsa and Abhipsa team. जैसा कि आप जानते हैं कि हम एक मिशन चला रहे हैं जिसका नाम है मिशन 2023, जिसमें हम बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर्स आपको वीडियो के माध्यम से प्रोवाइड कर रहे हैं। तो लास्ट वीडियो लेक्चर में हमने देखा था पिछले ईयर के कुछ इंपॉर्टेंट ग्रामर के पार्ट्स जिसमें हमने डिटेल में समझा था। आज हम मॉडल क्वेश्चन आंसर्स देखने वाले हैं। इट मीन्स ग्रामर के ये पार्ट है जिसमें हम एक एक ग्रामर को डिटेल से समझेंगे, जिसमें आर्टिकल्स और इसके अलावा हो गया डिटर्मिनर्स हो गया, प्रेपोजिशंस, कंजंक्शंस, इन सारी चीज़ों को कैसे यूज़ करते हैं, क्वेश्चन टैग को कैसे यूज़ करते हैं, इन सारी चीज़ों को हम एक एक एग्जाम्पल सहित अच्छे से देखेंगे। तो ये हमारे वीडियो का थर्ड पार्ट है। यदि आपने फर्स्ट और सेकंड पार्ट को नहीं देखा है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप, अ, जो है उस लिंक के माध्यम से आप देख सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं हमारा आज का जो ग्रामर है इसे, और ये इस तरह से आपका क्वेश्चन आने वाला है, fill in the blanks using correct choice, और ये 5 नंबर के आते हैं। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है he wants blank water to drink. यहाँ पे देखिए ऑप्शन दिए फ्यू, सम एंड मेनी। तो यहाँ पे जो फ्यू है, फ्यू का यूज हम काउंटेबल नाउन के साथ करते हैं, यानी जिसे हम गिन सकते हैं। वाटर को हम नहीं गिन सकते, पानी को गिन सकते क्या? नहीं गिन सकते। लेकिन यदि यही पानी यदि बॉटल में डल गया तब हम गिन सकते हैं। यदि बॉटल दिया रहता या कप दिया रहता तो कप को हम गिन सकते हैं, बॉटल को गिन सकते हैं, लीटर को गिन सकते हैं। तो इन चीज़ों को आपको ध्यान रखना है, तब हम फ्यू का यूज़ कर सकते थे। लेकिन सिर्फ वाटर की बात हो रही है, इट मीन्स हम वाटर को नहीं गिन सकते, इसलिए फ्यू का यूज़ होगा ही नहीं। मेनी का भी यूज़ नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि मेनी का यूज़ भी हम काउंटेबल नाउन यानी गणनीय संज्ञा के साथ करते हैं, तो वाटर को हम नहीं गिन सकते। इट मीन्स हम किन का यूज़ करेंगे? सम का। तो हमारा जो आंसर होगा वो होगा some. He want some water to drink. Some means होता है कुछ। नेक्स्ट है it has been raining blank a week. इसके बारे में हमने चर्चा की थी सिंस और फॉर एंड फ्रॉम के यूज के बारे में, अ, हमारे जो फर्स्ट एंड सेकंड पार्ट है उसमें। तो एक बार फिर से मैं आपको बताना चाहूँगा कि हम सिंस का यूज पॉइंट ऑफ टाइम के लिए करते हैं, यानी समय बिंदु के लिए करते हैं। अब समय बिंदु यानी घड़ी का टाइम है। इसके अलावा जो मॉर्निंग है, इवनिंग है, आफ्टरनून है, नाइट है, इसके अलावा Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, ये सब क्या है? समय बिंदु है।
इसके अलावा जो दिनांक है, फर्स्ट जनवरी, सेकेंड जनवरी, थर्ड जनवरी, जितने भी दिनांक है वो भी तो एक दिन जैसा है। इसके अलावा जो महीनों के नाम है, जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, ये भी समय बिंदु है, इसके साथ भी हम सिंस का यूज़ करते हैं। ईयर हो गया, जैसे 2023 हो गया, 1996 हो गया, तो ये सब क्या है, समय बिंदु, तो इसके साथ सिंस का यूज़। इसके अलावा जितने भी ईयर रहते हैं ना, वो सब उनके साथ हम सिंस का यूज़ करते हैं। फॉर का यूज़ किन के साथ करते हैं? फॉर का यूज़ समय की लंबाई बताने के लिए। अब समय की लंबाई हम कैसे बताते हैं? तो समय की लंबाई हम एक सेकेंड, दो सेकेंड, दस सेकेंड, फिर दस मिनट, बीस मिनट, फिर एक घंटा, दो घंटा, यानी फॉर। इसके बाद घंटे के बाद हम दिन से बताते हैं, एक दिन, दो दिन, दस दिन, बीस दिन। दिन के बाद फिर हम बताते हैं महीनों से, एक महीना, दो महीना, चार महीना, आठ महीना। फिर महीना के बाद साल, एक साल, दो साल, दस साल, बीस साल, ठीक है। इसके बाद हम शताब्दी से भी बताते हैं, एक सेंचुरी, दो सेंचुरी, यानी एक शताब्दी, दो शताब्दी, तीन शताब्दी। इट मीन्स हम फॉर का यूज करेंगे। समय की लंबाई बताने के लिए हम फॉर का यूज करते हैं। फ्रॉम का यूज हम दो समय, यानी कि जैसे फ्रॉम संडे टू फ्राइडे, ऐसा, यानी दो समय को बताने के लिए। लेकिन यहाँ पे देखिए, एक वीक, दो वीक, तीन वीक, चार वीक, ये क्या है, समय की लंबाई है या पॉइंट ऑफ टाइम है, यानी समय बिंदु है। तो एक वीक, दो वीक, तीन वीक, इट मीन्स फॉर। तो यहाँ पे क्या आएगा, फॉर आ जाएगा। It has been raining for a week. Okay, next है his friend has blank knowledge about the world. यहाँ पे देखिए नॉलेज, उसके पास यानी उसके फ्रेंड के पास वर्ल्ड के बारे में कुछ नॉलेज है। कितने नॉलेज है? नॉलेज है वर्ल्ड के बारे में, a little, few, a few. तो देखिए नॉलेज इट मीन्स क्या होता है, ज्ञान। और ज्ञान को हम गिन सकते हैं, नहीं गिन सकते। एक नॉलेज, दो नॉलेज गिन सकते, नहीं गिन सकते। इट मीन्स देखिए फ्यू का यूज एंड अ फ्यू का यूज हम काउंटेबल नाउन के साथ करते हैं, यानी हम जिसे गिन सकते हैं। लिटिल का यूज या अ लिटिल का यूज हम अनकाउंटेबल नाउन के साथ करते हैं, यानी हम नॉलेज को गिन नहीं सकते। इट मीन्स जाहिर सी बात है क्या आएगा, अ लिटिल। नेक्स्ट है how blank tea in the jug. यहाँ पे देखिए मच दिया है, मिनी दिया है, एनी दिया है, इनमें से क्या आएगा, इनमें से आएगा हाउ मच। मच क्यों आया? क्योंकि मच का यूज हम किनके साथ करते हैं, मच का यूज हम अनकाउंटेबल नाउन के साथ करते हैं। चाय को हम गिन सकते हैं, नहीं गिन सकते, ठीक है। मेनी एनी का यूज हम कब करते हैं, मेनी का यूज हम काउंटेबल नाउन के साथ करते हैं जिसे हम गिन सकते हैं। जैसे how many cup of teas, cup of tea ऐसा बोल सकते हैं, how many cup of tea, या हाउ मेनी रुपीज हो गया, हाउ मेनी बुक्स हो गया, जिसे हम गिन सकते हैं ना उसके साथ, यानी काउंटेबल नाउन के साथ हम मेनी का यूज करते हैं।
एनी का यूज, एनी का यूज के बारे में हमने बताया था, और एनी का यूज जो है नेगेटिव या फिर इंट्रोगेटिव सेंटेंस के साथ किया जाता है, और एनी का यूज जो है countable noun and uncountable noun दोनों के साथ कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पे देखिए हाउ एनी, ये अजीब सा नहीं लग रहा है, तो इसलिए यहाँ पे जो है एनी नहीं आएगा। तो यहाँ पे आप समझ गए होंगे कि मच का यूज हमने क्यों किया है। नेक्स्ट देखते हैं, mister Devendra is blank American. तो मिस्टर देवेंद्र इज, यहाँ पे आर्टिकल लगाना है, तो यहाँ पे क्या आएगा, ए इन द, क्या आएगा यहाँ पे आ जाएगा एन। क्यों आएगा, क्योंकि ये, अ, देवेंद्र जो है वो एक अमेरिकन है, अमेरिकन, अमेरिकन, ठीक है, अ उच्चारण यानी स्वर, स्वर उच्चारण यदि हो, नाउन का यदि उच्चारण स्वर से स्टार्ट हो तो हम एन का यूज करते हैं। यदि व्यंजन उच्चारण हो तब हम किसका यूज करते हैं, ए का यूज करते हैं। द का यूज किसी खास, किसी स्पेशल, ठीक है, ऐसी चीजों के साथ हम द का यूज करते हैं। नेक्स्ट देखते हैं, she has been working blank two hours. Two hours अभी जस्ट मैंने बताया था सिंस, फॉर और फ्रॉम में अंतर। अब आप देखिए कि टू आवर्स, दो घंटे, ये क्या है, समय बिंदु है या समय की लंबाई है? तो ये क्या है, ये समय की लंबाई है। दो घंटे, दस घंटे, बीस घंटे समय की लंबाई है। इट मीन्स हम क्या लिखेंगे, फॉर। समय लंबाई की बात आए इट मीन्स फॉर, समय बिंदु की बात आए इट मीन्स सिंस, और दो समय की यदि बात आए तब हम लिखेंगे फ्रॉम। नेक्स्ट है there are blank people in the hall. यहाँ पे देखिए मच दिया है, मिनी दिया है, लिटिल दिया है। तो मच का यूज हम अनकाउंटेबल नाउन के साथ करते हैं, और पीपल इट मीन्स लोगों को तो हम गिन सकते हैं ना, तो इट मीन्स मच का तो यूज होगा ही नहीं। लिटिल, लिटिल का यूज भी अनकाउंटेबल नाउन के साथ होता है, इट मीन्स इससे भी हम, आ, इसको भी हम नहीं लिख सकते, यानी यहाँ पे आ जाएगा मिनी। मिनी का यूज काउंटेबल नाउन, नाउन के साथ, यानी जिसे हम गिन सकते हैं, गणनीय संज्ञा के साथ किया जाता है। नेक्स्ट है he tried to survive on blank money that he had. यहाँ पे देखिए फ्यू दिया है, अ फ्यू दिया है, द लिटिल दिया है। He tried to survive on blank money, uh, that he had. अब देखिए मनी, मनी को हम गिन सकते हैं, नहीं गिन सकते। क्यों? मनी का मतलब होता है धन। धन में सिर्फ रुपया नहीं आता, रुपया, पैसा, जो हीरे जवाहरात, सोना चांदी, ये सारी चीजें आ जाती है, धन दौलत, ये सब आ जाते हैं मनी के अंतर्गत। इट मीन्स हम मनी को नहीं गिन सकते। मनी क्या है, एक अनकाउंटेबल नाउन है, यानी अगणनीय संज्ञा, हम इसे नहीं गिन सकते। और यहाँ पे दिया है फ्यू, अ फ्यू, और फ्यू अ फ्यू का यूज हम काउंटेबल नाउन यानी जिसे हम गिन सकते हैं इसके साथ करते हैं। इट मीन्स ये तो आएगा ही नहीं, इसलिए यहाँ पे आ जाएगा द लिटिल।
ठीक, नेक्स्ट है would you like blank coffee to drink. यहाँ पे सम दिया है, एनी दिया है एंड मेनी दिया है। मेनी तो आएगा ही नहीं क्योंकि कॉफ़ी को हम गिन ही नहीं सकते, मेनी कॉफ़ी ऐसा तो होगा नहीं, मेनी बुक्स हो सकता है। सम एंड एनी में देखिए, एनी और सम, यहाँ पे एक चीज़ है कि यहाँ पे ध्यान देने वाली बात यह है कि हम एनी का यूज़ ज़्यादातर नेगेटिव सेंटेंस में और इंट्रोगेटिव सेंटेंस में, प्रश्नवाचक जो सेंटेंस रहते हैं उसमें करते हैं। सम का यूज़ हम पॉजिटिव सेंटेंस में करते हैं। लेकिन यहाँ पे एक अपवाद ये है कि यहाँ पे जो है हम कोई चीज़, अब हमने जान लिया, हम जानते हैं पहले से ही कि एनी का यूज़ हम क्वेश्चन वाले सेंटेंस में करते हैं और नकारात्मक सेंटेंस में करते हैं। सम का यूज़ हम पॉजिटिव सेंटेंस में करते हैं। ये आपने पढ़ा है, अच्छे से जान लिया है पिछले वीडियो लेक्चर में। लेकिन यहाँ पे ध्यान देने वाली बात ये है कि यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, would you like blank coffee to drink. यदि हम कोई चीज़ किसी को ऑफर करते हैं कि क्या आप कुछ चाय या कुछ कॉफ़ी लेना चाहेंगे, ऑफर कर रहे हैं, तो जब हम ऑफर करते हैं ना तो हम यूज़ करते हैं एनी का नहीं, सम का यूज़ करते हैं। तो ये आप मान के चलिए कि यहाँ पे सम का यूज़ जो है एक अपवाद है, यानी क्वेश्चन वाले सेंटेंस में कभी कभार होता है यूज़। यानी दो, दो समय में हो सकता है, या तो हम कोई चीज़ किसी को ऑफर करते हैं तब हम सम का यूज़ करते हैं, और कभी कभार जब हम ऐसा क्वेश्चन करते हैं जिसमें पॉजिटिव आंसर के एक्सपेक्टेशन रहे तब भी हम सम का यूज करते हैं। तो ये चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। नेक्स्ट देखते हैं, Abhi is blank best student in the class. Superlative degree है, इट मींस आंख बंद करके क्या लिखना है, द। तो यहाँ पे आ जाएगा द, द बेस्ट, क्योंकि बेस्ट क्या है, सुपरलेटिव डिग्री है। नेक्स्ट देखते हैं, my friend has blank knowledge about teaching, uh, technical things. यहाँ पे few, a little and many दिया हुआ है। सो इनमें से क्या आएगा, नॉलेज, जस्ट हमने देखा है फ्यू एंड मेनी दोनों का यूज हम काउंटेबल नाउन के साथ करते हैं, यानी जिसे हम गिन सकते हैं, लेकिन नॉलेज को हम गिन सकते हैं क्या, नहीं गिन सकते। इट मीन्स यहाँ पे क्या आएगा, अ लिटिल। नेक्स्ट है blank that glitters is not gold. हर एक चीज, मतलब सभी चीजें जो चमकती है वो क्या है, इज नॉट गोल्ड। तो यहाँ पे ईच एवरी तो आएगा ही नहीं, ऑल आएगा। ऑल मीन्स हर चीजों को, आ, मतलब ये हर चीजें आ जाएंगी इसके इसके अंतर्गत। हर चीजें यानी सभी जो चमकदार हो या चमकता हो वो सोना नहीं होता है। तो यहाँ पे क्या आएगा, यहाँ पे आ जाएगा ऑल।
All that glitters is not gold, यानी सबकी बात हो रही है इसलिए। नेक्स्ट है, और यदि बात करें ईच एवरी की, ईच मीन्स हर एक होता है, एवरी मीन्स प्रत्येक या हर एक, ठीक है। नेक्स्ट है देखते हैं, there isn't milk in the cup. यहाँ पे देखिए there isn't blank milk in the cup, negative sentence है। तीन ऑप्शन है, some, any and many. Many का यूज तो हम करें ही कर ही नहीं सकते क्योंकि मेनी का यूज हम काउंटेबल नाउन के साथ करते हैं। सम का यूज, सम का यूज भी हम ज़्यादातर पॉजिटिव सेंटेंस में करते हैं, और दो मैंने बताया है कि जब हम कोई चीज़ ऑफर करते हैं तब यूज़ करते हैं क्वेश्चन वाले में, या फिर जब हमें पॉजिटिव आंसर के एक्सपेक्टेशन हो तब। तो यहाँ पे क्या आएगा, देयर इजंट, यहाँ पे आ जाएगा any, there isn't any milk in the cup, क्योंकि एनी का यूज हम नेगेटिव सेंटेंस में करते हैं और क्वेश्चन वाले सेंटेंस में। नेक्स्ट है how blank minutes do you want. यहाँ पे देखिए मेनी, मच, फ्यू दिया हुआ है। मिनट्स, मिनट्स को गिन सकते हैं, गिन सकते हैं ना, एक मिनट, दो मिनट, दस मिनट गिन सकते हैं। इट मीन्स मिनट है, यानी ये काउंटेबल नाउन हम इनके साथ लिखेंगे। इट मीन्स मच का यूज यहाँ पे आएगा ही नहीं, मेनी का यूज कर सकते हैं। तो हाउ मेनी मिनट्स, तो यहाँ पे आ जाएगा मेनी। हाउ फ्यू ऐसा तो हम लिख ही नहीं सकते, यानी हाउ मेनी ही आएगा। नेक्स्ट है she is blank elderly girl. यहाँ पे हम आर्टिकल लगाते हैं, तो यहाँ पे देखिए एल्डरली पढ़ेंगे क्या इसको, ए से, एल्डरली, इट मीन्स क्या आएगा, स्वर है, इट मीन्स एन, स्वर इट मीन्स एन, व्यंजन इट मीन्स व्यंजन से पहले ए या अ, और द या दी आप जानते हैं। नेक्स्ट है there are blank beautiful flowers in the garden. यहाँ पे देखिए फ्लावर्स ऑप्शन दिया है many, a little and much. Flowers यानी फूलों को हम गिन सकते हैं ना, एक फ्लावर्स, दो, टू फ्लावर्स, थ्री फ्लावर्स गिन सकते हैं। इट मीन्स देखिए मच का यूज हम कर ही नहीं सकते क्योंकि अनकाउंटेबल नाउन के साथ यूज होता है, अ लिटिल का भी यूज नहीं कर सकते। इट मीन्स यहाँ पे क्या आएगा, many. There are many beautiful flowers in the garden. Next है there is blank water in the jug. Water, water यानी अनकाउंटेबल नाउन। इट मीन्स यहाँ पे हम a few and the the few का यूज हम नहीं कर सकते क्योंकि इनका यूज हम काउंटेबल नाउन यानी गणनीय संज्ञा के साथ करते हैं। इट मीन्स यहाँ पे क्या आएगा, there is a little water in the jug. Next है you have been working here blank 3 months. यहाँ पे सिंस, फॉर एंड फ्रॉम दिया है, तो क्या आएगा, यहाँ पे आ जाएगा फॉर। फॉर इट मीन्स समय की लंबाई, 3 months, 6 months, 7 months, 8 months. Okay, next, she has blank relatives in Bemetara. तो रिलेटिव्स, रिलेटिव्स मच दिया है, लिटिल दिया है, इनका यूज हो ही नहीं सकता क्योंकि much and little uncountable noun जिसे हम नहीं गिन सकते, लेकिन हम रिश्तों को तो गिन सकते हैं ना, रिलेटिव्स जो रिश्तेदार हैं उनको तो गिन सकते हैं। रिलेटिव्स यानी हमारे रिश्तेदार, कि हमारे 10 रिश्तेदार हैं, 20 रिश्तेदार हैं, हमारे बेमेतरा में 50 रिश्तेदार हैं, ऐसा तो बोल सकते हैं ना, रिश्तेदार रिलेटिव्स गिन सकते हैं। इट मीन्स यहाँ पे क्या आएगा, she has many relatives in Bemetara. रिश्तेदार मीन इंसान, यानी हम इन्हें उन्हें गिन सकते हैं। His elder brother is blank M L A. अब यहाँ पे क्या आएगा, ए एन द, तीनों में से क्या आएगा, तो देखिए इसको हम यदि देखेंगे तो ये एम लिखा है, इट मीन्स ये क्या है, व्यंजन है, कॉन्सोनेंट है, वोवल तो नहीं है, वोवेल नहीं है। इट मीन्स यहाँ पे देखिए आप पढ़ते कैसे हैं इसको, ये ध्यान देना है। तो इसको हम पढ़ते कैसे हैं, एम एल ए। तो इसको देखिए ये क्या लिखा है, ए, ए मीन्स ये क्या है, वॉवेल है, यानी स्वर है। तो स्वर है, इट मीन्स एन का यूज हम करेंगे यहाँ पे, हम ए का यूज नहीं करेंगे। तो यहाँ पे आ जाएगा his elder brother is an M L A. आगे जो भी पढ़ो, लेकिन जो शुरू है ना, इसी को आपको ध्यान देना है। सो, इस तरह से आज हमने कुछ इंपॉर्टेंट यानी 20 इंपॉर्टेंट ग्रामर के पार्ट्स एक एक चीज़ों को बहुत अच्छे से शानदार तरीके से समझ लिए हैं। आशा करता हूं कि आपको ये वीडियो लेक्चर बहुत अच्छे से पसंद आया होगा, आपको समझ में आया होगा। यदि नहीं आया होगा तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए ताकि मैं आपके लिए फिर से नया वीडियो लेकर के आऊं। और हमारी जो पूरी टीम है, हमारे टीम मेंबर्स है, आपके साथ है, ह-, हर एक सब्जेक्ट के लिए, आपके हर एक इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट के को समझाने के लिए हमारे, हमारी जो पूरी टीम है वो लगी हुई है। तो आप जो है हमारे साथ बने रहिए, इस वीडियो को लाइक करिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को प्रेस करिए ताकि आने वाले हमारे नए जो वीडियोस हैं उनकी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। मैं मिलूंगा एक इंटरेस्टिंग लेसन के साथ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।